अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको आज student education testing service में online apply करने का तरीका बताता हूँ। सबसे पहले आपने वेबसाइट ओपन करनी है। आपने जिस projects के लिए भी अप्लाई करना है उस projects पे आपने जाना है। ये projects हैं, उसके आपने सामने देखें, यहाँ पे लिखा होगा कैटेगरी, अप्लाई फॉर, projects का नाम, टाइप, लास्ट डेट, उस जिसके जिसके लिए आपने अप्लाई करना है उसके सामने व्यू डिटेल्स में जाएंगे, online registration, challan form, download advertisement, testpattern। यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, ये टेस्ट डेट है, जो जिस दिन टेस्ट होगा टेस्ट डेट दी हुई है, लास्ट डेट यहाँ पे दी हुई है। online apply करेंगे, सबसे पहले registration form ओपन करेंगे। मैं जो भी फॉर्म नाम लिखूंगा वो फर्जी होगा, आपने अपना रियल डेटा फिल करना है इसके अंदर। ईमेल आईडी जो आपने रियल है वो आपने देनी है। सी एन एस सी नंबर जो आपका रियल है, फ़ोन नंबर जो आपका रियल है, ये वो पासवर्ड है जिससे आपकी आईडी ओपन होगी। रजिस्टर पे आपने क्लिक करना है, आपकी आईडी ओपन रजिस्टर हो जाएगी। वही आपने अपना C N S number enter करना है यहाँ पे, पासवर्ड जो आपने दिया हुआ था। अकाउंट टाइप पे आप देखना है कि ऑटोमेटिक वो आईडी आ जाएगी आपकी। लॉगिन करना है आपने। ये फॉर्म है आपके पास ओपन हो गया। आपने ये पूरा फॉर्म फिल करना है, अपना बायोडेटा जितना भी है वो आपने लिखना है। मैं जो इंटर फॉर्म करूँगा उस पर एक फ़र्ज़ी इन्फॉर्मेशन होगी आपको सिर्फ दिखाने के लिए।
यहाँ पे आपने अपना रियल मोबाइल नंबर लिखना है जो कन्वर्ट ना हो। आपका जो डोमिसाइल कहाँ का है, जो आपने टेस्ट सेंटर रखना है यहाँ पे वो लिखा जाएगा। मंथली बिल जो आपका है वो यहाँ पे आपने लिखना है, आपका मंथली बिल कितना है। ये फॉर्म सब मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद आपने अपडेट करना है, नेक्स्ट एंड अपडेट। पिक्चर आपने लगानी है यहाँ पे, चूज़ फाइल में आप पिक्चर लगाएंगे अपनी, जो आपकी पासपोर्ट साइज़ की पिक्चर होगी वो आपने एंटर करनी है यहाँ पे। जो आपकी लास्ट डिग्री होगी वो आपने यहाँ पे एंटर करनी है। जो लास्ट डिग्री जो आपने पास की हुई है वो आप पे, वो इधर आपने एंटर करनी है। मैं फ़र्ज़ी करूँगा। यहाँ पे आपने अपना रियल स्कूल का नाम लिखना है। ऐड कर देंगे। जो लास्ट डिग्री है वो आपने इंटर कर दी, देखें यहाँ इस खाने पे आ जाएगी। फिर आपने नेक्स्ट करना है।
यहाँ पे आपको मैं एक बात बताता चलूँ, यहाँ पे आपके पास कंप्यूटर जनरेट फॉर्म भी आ जाएगा, चलान, वो आप डाउनलोड करके वो भी जमा करवा सकते हैं। यहाँ पे देख लें आप, चलान फॉर्म ऑनलाइन बैंक या जैज़ कैश से जमा हो सकता है, इजी पैसे से नहीं होगी। यहाँ पे आपने सबमिट कर देना है चलान, ठीक है, जो आपने जमा किया किया होगा। ये आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म आ गया, आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म सही एंटर किया है। उसके बाद आपके पास एक, मैं आपको बताता चलूँ, एडिट की ऑप्शन आएगी, यहाँ पे जाके आप एडिट भी कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आपने अगर इंटर सही नहीं की है वो वहाँ पे आप जाके एडिट कर सकते हैं। ये ऑप्शन आ रही है आपके सामने। फॉर्म सारा ठीक है, अब इसको डाउनलोड कर कर लें आप, आपके पास सेव आ जाएगा, सेव होके आपके पास आ जाएगा। ये आपके पास फॉर्म, आपने ये एप्लीकेशन फॉर्म हमें सेंड नहीं करना, आपकी अपनी मालूमात के लिए है, ठीक है। कोई भी इशू हो आप ये ईमेल आईडी दी हुई है, मोबाइल ऑफिस का नंबर दिया हुआ, आप इस पर रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आपकी।